Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये पैटर्न हमारा सिंगल कलर में है। आप इस पैटर्न को कोटी, cardigan, jacket, gents half sweater, full sweater, long sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और video को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। ये चार फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो। ये दो फंदे सीधे बुने, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। ये चार फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, दो, तीन और चार। धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे और लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो, अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और चार। ये चार फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से फोर्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, दो, तीन और चार। ये चार फंदे उल्टे बुन दिए, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से सिक्स रो को भी हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, और देखिए चार फंदे उल्टे बुनेंगे। ये चार फंदे हमने उल्टे बुन लेने हैं, धागा पीछे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुन लेने हैं, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से एट्थ रो। अब एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से एट्थ रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए जो चार फंदे उल्टे हैं यहाँ पे देखिए ये हमारे दो फंदे जो सीधे हैं वो पैटर्न यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। तो देखिए जो चार फंदे उल्टे हैं उनमें से देखिए एक फंदा ये उल्टा बुन दिया, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए सेंटर के दो फंदे सीधे बुन लेंगे।
ये दो फंदे हमने सीधे बुन दिए, धागा अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट हमने यहाँ पे चार फंदे उल्टे बुन लेने। तो देखिए जो चार फंदों में से देखिए जो लास्ट का उल्टा फंदा रह रखा है ये भी उल्टा आएगा। अब नेक्स्ट दो सीधे फंदे हैं ये भी उल्टे आएंगे और देखिए जो चार फंदे फिर हमारे उल्टे आ जाते हैं उनमें से पहला फंदा भी उल्टा आएगा। तो देखिए ये चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। तो देखिए ये हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होने लग गया। ये दो फंदे जो सीधे हैं वो यहाँ पे शिफ्ट हो गए और जो ये चार फंदे उल्टे हैं वो यहाँ शिफ्ट हो गए। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। यहाँ पे देखिए लास्ट में ये तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, धागा पीछे। लास्ट में देखिए जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। नाइन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट हो रहा था। अब बैक साइड से देखिए जो टेंथ रो आएगी उसको हमने सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हम अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट और शिफ्ट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.